नमस्कार। अभी मैं सुबह से देख रहा था, पहली पारी, दूसरी पारी, तीसरी पारी, हमारे बच्चे आगे की सीट से पीछे की सीट पर, पीछे से और बाहर, बाहर से फिर अंदर। हम समझ सकते हैं, हम समझ सकते हैं। आज News24 के द्वारा आपके बीच कुछ ऐसे एक्सपर्ट्स बुलाए गए जो आपके जीवन की शैली को बदलने में सक्षम हैं। आप जिस विधा में हैं, आप जिस कार्य क्षेत्र में हैं, जो कुछ भी करना चाहते हैं, वहां तक कैसे पहुंचे, आपके द्वारा सोची जाने वाली वो सारी चीजें कैसे फलीभूत हो सकती हैं, इसके बारे में हमारे आदरणीय भूपेंद्र सिंह जी ने, सकलेचा जी ने, चौधरी जी ने और बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने अपनी राय रखी। हम एजुकेशन विंग से हैं, मैं वाइस चांसलर हूँ एलएनसीटी विश्वविद्यालय का, जो प्रोफेशनल, टेक्निकल, ह्यूमैनिटीज, लॉ और वो सारी विधाएं जो आपको आपके भावी जीवन की चुनौतियों का सामना करने में दक्ष बना सकती हैं, उनके बारे में कुछ बताना चाहता हूं। मैं बहुत ज्यादा समय नहीं लूंगा, दो से अधिकतम पांच मिनट। कभी आपने सोचा कि हम किसी भी संस्थान में क्यों एडमिशन लेते हैं? बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर, बिल्डिंग, अट्टालिकाएं देखकर, वहां की फैकल्टीज को देखकर, या हमारा दोस्त उस तरफ एडमिशन ले रहा है इसलिए, जिसको हम बोलते हैं भेड़ चाल। आप एमबीए क्यों कर रहे हैं? क्योंकि दोस्त कर रहा है। लॉ क्यों कर रहे हैं? सब कुछ कर लिया इसके बाद कर रहे हैं। मेडिकल क्यों कर रहे हैं? पापा ने कहा है। कभी आपकी अपनी स्वयं की सोच कि आप कोई काम क्यों करना चाहते हैं, आप पढ़ाई क्यों करना चाहते हैं, केवल प्लेसमेंट, जॉब, फाइव डिजिट सैलरी के लिए या कुछ नॉलेज गेन करने के लिए? कोई भी संस्थान तभी बड़ा बनता है जब वहां का पर्यावरण, वहां की फैकल्टीज कुछ आपको नया देने में सक्षम हो। सिर्फ बिल्डिंग, भवन और डिग्री से आप पैसे तो कमा सकते हैं, लेकिन जो जीवन जीने की कला है, जो शैली है, जो आपको एक अच्छा इंसान बनाएगी, वह एक श्रेष्ठ संस्थान ही आपको दे सकता है। यदि हम एलएनसीटी की बात करें तो एलएनसीटी विश्वविद्यालय एक जीती जागती संस्कृति है।
वहाँ न केवल डिग्री दी जाती है, बल्कि आपको भावी जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए, दक्ष बनाने के लिए वे सभी गुण विकसित करने का हम प्रयास करते हैं जो आपकी छुपी प्रतिभाएं हैं, उनको हम कैसे निखारें। केवल एडमिशन ले लिया, क्लास अटेंड कर ली, 90 प्लस या 9 सीजीपी या 10 सीजीपी आ गया और जॉब प्राप्त कर ली। मैं समझता हूँ शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए। आप समाज को क्या दे सकते हैं, आप सोसाइटी आपसे क्या अपेक्षाएं करती है। अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बहुत सारी अच्छी चीजें कही गई हैं कि हम आपको आत्मनिर्भर स्किल एजुकेशन देना चाहते हैं, हम स्वरोजगार को बढ़ावा देना चाहते हैं, हम आपको आत्मनिर्भर बनाना चाहते हैं। वो कैसे बनेंगे? डिग्री से नहीं बनेंगे। जब तक आप एक सफल इंसान नहीं बन जाते तब तक आप अच्छे देश की अच्छे नागरिक बनने का जो सपना आपके माँ-बाप ने देखा है उसको पूरा नहीं कर सकते। मैं एक चीज और आपको बताना चाहता हूं कि इन सारी सफलताओं को प्राप्त करने के लिए जो एक जो डर है ना, जो आपके अंदर छिपा है, असफलता का डर, कि हम इसको कर पाएंगे क्या, इसके लिए कोई दूसरे लोग से प्राणी आएंगे या बच्चे आएंगे, ऐसा नहीं है। वो सारी स्किल आप में है, बस हमें उस डर को, उस असफलता का जो डर है उससे जीत पाना है। कोई भी काम करने के पहले आपको तीन चीज सोचना चाहिए कि वो काम आप क्यों कर रहे हैं, उसको करने से क्या होगा और क्या आप कर पाएंगे। यदि इन तीनों चीजों का जवाब आपको हाँ में मिले तो उस काम को करने की शुरुआत कर दीजिए और तब तक आपको वापस नहीं आना चाहिए या रुकना चाहिए जब तक कि आप उसमें सफल ना हो जाएं। ये बहुत जरूरी चीज है। और जब तक आप किसी काम को करेंगे नहीं, आप में कॉन्फिडेंस आ ही नहीं सकता। और आपकी जो सफलता है, जब तक आप पूर्ण रूप से सफल ना हो जाएं, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में बिल्कुल शेयर ना करें, क्योंकि ये वो लोग हैं जो आपको आगे नहीं बढ़ने देना चाहते हैं। आप स्वयं अपने भाग्य विधाता हैं। आप जो सोच सकते हैं वो आप कर सकते हैं, बस उसके लिए दृढ़ इच्छा शक्ति चाहिए। और वो कब आएगी? जब आप में लगन हो, जब आप में निष्ठा हो, जब आप में पंक्चुअलिटी हो, आप में सिंसियरिटी हो। आपको काम के प्रति समर्पण आपके अंदर से आना चाहिए। माँ बाप के कहने से आप स्कूल मत जाइए, वो बहुत मेहनत करके पैसे आपको देते हैं। तो मैं आज के दिन, आपने सुबह से काफी लोगों को सुना, मैं बहुत ज्यादा समय न लेते हुए आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि जो आपका दिल करे, जो आपका मन कहे, जो आप करना चाहते हैं, उसमें पूर्ण तल्लीनता के साथ, लगन के साथ, निष्ठा के साथ संलग्न हो। कौन क्या कब कहेगा उस पर बिल्कुल विचार ना करें। जो आपको अच्छा लगे आप वो करिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। भावी जीवन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।